हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel Safalta study point पे। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बारहवीं क्लास का जो तीन पार्ट है संपूर्ण क्रांति, उसको objective क्वेश्चन करेंगे। अगर आप इस वीडियो को पूरा शुरू से लास्ट तक देख लेते हैं तो इस चैप्टर से एक भी objective क्वेश्चन आपके बोर्ड पेपर के लिए यहाँ से बाहर से नहीं पूछेगा इस चैप्टर में से, ठीक है। तो चलिए बिना देर किए हुए हम लोग शुरू करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन है, किसने कहा था अभी ना जाने कितने मीलों इस देश की जनता को जाना है। आपका क्वेश्चन है, किसने कहा था अभी ना जाने कितने मीलों इस देश की जनता है। तो आपका इसमें से राइट आंसर कौन होगा? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो सी होगा। किसने कहे थे? तो ये जो जवाहरलाल नेहरू थे ना, यही कहे थे, यानी कि सी वाला राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं। ये क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, दो नंबर क्वेश्चन बोल रहा है, किस अस्पताल में दिनकर की निर-, निर्धन या मृत्यु हो गई थी? यानी जो दिनकर जी थे उनकी मृत्यु किस अस्पताल में हुई थी? तो ये जो हुई थी ना, देखिए डी वाला ऑप्शन राइट होगा, ठीक है। बिलिंगिड नर्सिंग, नर्सिंग होम में हो गई थी, ठीक है। कहाँ पे हुई थी? तो बिलिंगड नर्सिंग होम में हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं। तीन नंबर, जयप्रकाश नारायण को किसका, जयप्रकाश नारायण को किसका दलाल कहा है? किसने कहा था जयप्रकाश दलाल है, ठीक है। जयप्रकाश नारायण को किसका दलाल कहा गया है? तो आपका राइट आंसर कौन होगा? तीन का राइट आंसर होगा डी, ठीक है, अमेरिका ने कहा था, ठीक है, डी वाला आंसर राइट होगा। चलिए चौथा क्वेश्चन देखते हैं। देखिए जयप्रकाश नारायण को, जयप्रकाश नारायण को स्थान पर, स्थान पर निगरानी रखने वाली डॉक्टर का नाम क्या था? जो ये जो थे ना, इस डॉक्टर का नाम क्या था? तो डॉक्टर रहमान थे, ठीक है, यानी ये वाला जो राइट आंसर होगा, ठीक है, डॉक्टर रहमान। चार नंबर का राइट आंसर ये होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जयप्रकाश जी को किसका भाषण सुनकर अमेरिका जाना पड़ा? यानी अमेरिका जाने का प्रेरणा मिली थी किसको? यानी जो किसने जयप्रकाश नारायण को भाषण सुनकर अमेरिका जाने की प्रेरणा मिली? तो ये पांच का जो होगा ना, बी वाला स्वामी सत्यदेव के थे, ठीक है, आप लोग इसे याद रखिएगा, बी वाला राइट आंसर होगा स-, स्वामी सत्यदेव।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देते हैं, फिन फ्रेंड्स की मालिक कौन है? इसका जो मालिक होगा ना, छः नंबर का सी वाला राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सदानंद जी थे, ठीक है, छः नंबर का सी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सात नंबर, सात नंबर क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, बेन ऑफ बॉम्बे किसे कहा जाता है? किसे कहा जाता है? बेन ऑफ बॉम्बे किसे कहा जाता है? यानी सात का जो राइट आंसर होगा ये होगा, ठीक है, क्या होगा? ये राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग इसे याद रखिएगा, उमा शंकर दक्षिण को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, जयप्रकाश नारायण ने आईएससी की परीक्षा कहाँ से पास की? जो आईएससी की परीक्षा थी जयप्रकाश नारायण ने कहाँ से पास किए थे? ठीक है, तो इसका डी वाला राइट आंसर हो जाएगा, बिहार विश्वविद्यालय जो थे ना वहीं से किए थे, डी वाला आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं, लेनिन की मृत्यु कब हुई? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग याद रखिएगा। लेनिन की मृत्यु उन्नीस सौ चौबीस में हो गई थी, ठीक है, आप लोग इसे याद रखिएगा, डी वाला आंसर राइट हो जाएगा। दस नंबर क्वेश्चन है, जयप्रकाश जयप्रकाश जी थे ना वो मार्क्सवादी कब बने? जयप्रकाश जी थे वो मार्क्सवादी कब बने थे? दस का डी ऑप्शन सही होगा, उन्नीस सौ चौबीस में बने थे, ठीक है, कितना में बने थे? उन्नीस सौ चौबीस में बने थे, डी वाला राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं, फणीश्वर नाथ रेणु की पुस्तक कौन है? फणीश्वर नाथ रेणु की पुस्तक कौन है? तो इसमें से देखिए मैला आंचल जो है ना यही इनका पुस्तक है, ठीक है, डी वाला राइट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, बारह नंबर, उन्नीस सौ चौहत्तर में बिहार प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन थे? उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में बिहार के जो प्रदेश के मुख्यमंत्री थे वो कौन थे? आप लोग को बतलाना है। तो ये जो अब्दुल गाफूर थे ना, यही थे, बी वाला राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, चौदह नंबर, जयप्रकाश नारायण का जन्म कब हुआ था? जो जयप्रकाश नारायण जी थे उनका जन्म कब हुआ था? तो देखिए ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ दो में हुआ था, ठीक है, आप लोग को याद रखना है, ये वाला राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग चलते हैं पंद्रह नंबर, जयप्रकाश नारायण की पत्नी का नाम क्या था? तो जयप्रकाश नारायण की पत्नी का जो नाम था ना वो प्रभावती देवी था, सी वाला राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। सत्रह नंबर है, प्रजा सोशलिस्ट पार्टी का गठन कब हुआ? तो ये जो गठन हुआ था ना, कब हुआ था? तो सत्रह का जो राइट आंसर होगा ए, यानी उन्नीस सौ बावन ईस्वी में हुआ था। कितना में हुआ था? उन्नीस सौ बावन ईस्वी में हो गया था, ठीक है, ये वाला राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारह नंबर, जयप्रकाश नारायण को भारत रत्न की उपाधि दी गई थी, यानी कि भारत रत्न की उपाधि कब दी गई थी? तो ये उन्नीस सौ अंठानवे है ना, इसी समय दी गई थी, ठीक है, बी वाला राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है उन्नीस नंबर, उर्वशी किसकी रचना है? उर्वशी किसकी रचना है? तो ये जो रामधारी सिंह दिनकर जी है ना, इसी का रचना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए बीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, माटी की मूर्ति रचना किसकी है? आप लोग को बतलाना है। तो ये जो माटी की लूठर रचना किसकी है? तो चलिए इसका जो राइट आंसर होगा बी वाला राइट आंसर होगा। चलिए बिना देर किए हुए थोड़ा देखते हैं जल्दी जल्दी। चलिए दिनकर जी किस लिए प्रसिद्ध थे? दिनकर जी थे वो किस लिए प्रसिद्ध थे? आप लोग को बतलाना है। तो इक्कीस का ए आंसर राइट हो जाएगा, ठीक है, साहित्यकार के लिए थे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, जयप्रकाश नारायण के भारत की जनता किस भाषा किस नाम से याद करती है? जयप्रकाश नारायण को किस नाम से भारत की जनता याद करती है? ठीक है, बाईस का आंसर क्या होगा? लोकनायक के नाम से करती है, ठीक है, सी वाला राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं। जयप्रकाश नारायण ने संपूर्ण क्रांति वाला ऐतिहासिक भाषण कहाँ और कब दिया था? तो ये पाँच जून उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में पटना में जाकर दिए थे, ठीक है, आप लोग इसको याद रखिएगा। तेईस का क्या होगा? डी ए सर होगा, ठीक है। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, जयप्रकाश नारायण के बचपन का नाम क्या था? तो ये बाउल नाम था, ठीक है। चलिए जल्दी जल्दी थोड़ा देखते हैं। पच्चीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, जयप्रकाश नारायण ने किस साल छात्र आंदोलन के नेतृत्व किया था? तो पच्चीस का जो राइट आंसर होगा सी होगा, ठीक है, सी होगा उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पच्चीस हो गया, छब्बीस नंबर, जयप्रकाश नारायण जयप्रकाश नारायण के पिताजी का नाम क्या था? जयप्रकाश नारायण के पिताजी का नाम क्या था? तो ये देखिए आपका बी वाला राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्या नाम था?
हर्षु दयाल जो थे इनका पिता थे, ठीक है। किसका पिता थे? तो जयप्रकाश नारायण के, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। जयप्रकाश नारायण रचित पाठ का नाम क्या है? जयप्रकाश जो लिखे हैं वो कविता, वो क्या लिखे हैं? तो संपूर्ण क्रांति, ठीक है। हम लोग संपूर्ण क्रांति के बारे में ही पढ़ रहे हैं, सी वाला राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है संपूर्ण क्रांति क्या है? संपूर्ण क्रांति क्या है? तो यह एक भाषण है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, देखिए उनतीस नंबर क्वेश्चन बोला है संपूर्ण क्रांति किसकी देन है? तो ये संपूर्ण क्रांति जो देन है ना वो किनकी है? तो जयप्रकाश नारायण जी के, डी वाला राइट आंसर होगा। चलिए तीस नंबर देखते हैं, संपूर्ण क्रांति पाठ में दिया गया भाषण किसकी है? ये भाई किसका है, ठीक है, किसकी है? तो ये जो तीस का राइट आंसर होगा ये जयप्रकाश नारायण जी के थे, ठीक है, यही भाषण दिए थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, जयप्रकाश नारायण, जयप्रकाश नारायण का जन्म कब हुआ था और कहाँ हुआ था? जयप्रकाश नारायण जी का जो जन्म कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था सीताब दियारा गांव में, ठीक है, बी वाला आंसर सही होगा। अगला क्वेश्चन है बत्तीस नंबर, उन्नीस सौ चौहत्तर में छात्र आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? तो ये जो बत्तीस का जो आंसर होगा डी, जयप्रकाश नारायण ने की ही किए थे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है तैंतीस नंबर, संपूर्ण क्रांति की शुरुआत कब हुई? संपूर्ण क्रांति का जो शुरुआत हुई थी ना वो कब हुई थी आप लोग को बतलाना है। तो ये उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में हुई थी, ठीक है, ये वाला आंसर याद रखना है, ये वाला याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, चौंतीस नंबर, जयप्रकाश नारायण को समाज सेवा के लिए पुस्तकार से सम्मानित सम्मानित किया गया है, यानी इसका जो राइट आंसर क्या होगा, चौंतीस नंबर का राइट आंसर होगा सी, सी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए हम लोग देखते हैं पैंतीस नंबर, पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, जयप्रकाश नारायण मद्रास में अपने किस मित्र के साथ रुके थे? तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा, ईश्वर अज्ञाय अज्ञार के साथ रुके थे, ठीक है, सी वाला राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखिए छत्तीस नंबर, जयप्रकाश नारायण के अनुसार देश का देश का अभिष्टा किसके हाथ में थे? ये जो अभिष्टा किसके हाथ में थे, तो ये किसके हाथ में था, तो आप लोग को क्वेश्चन में बतलाया जा रहा है, ठीक है। तो ये नई पीढ़ी के हाथ में थे, ठीक है।
चलिए सैंतीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। दिनकर जी को किसके घर पर दिल का दौरा पड़ा था? आप लोग को बतलाना है, ठीक है। आप लोग को यही बतलाना है सैंतीस का आंसर क्या होगा। तो सैंतीस का जो आंसर होगा ना ये होगा, थोड़ा आप लोग ध्यान दीजिए, जल्दी जल्दी कीजिए, टाइम बहुत कम है, ज़्यादा बड़ा वीडियो हो गया अभी। तो चलिए बिना देर किए हुए और आगे देखते हैं जल्दी। सैंतीस नंबर हो गया, अब अड़तीस नंबर देखिए, संपूर्ण क्रांति का नारा किसने दिया था? जयप्रकाश नारायण दिए थे। चलिए अगला क्वेश्चन है, जयप्रकाश नारायण ने बिहार विध बिहार विद्यापीठ के विद्यापीठ में कौन सी परीक्षा दी थी? तो ये जो परीक्षा दिए थे ना, आईएससी की परीक्षा दिए थे। क्या आईएससी की परीक्षा दिए थे? इसका बी वाला राइट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, चालीस नंबर। चालीस नंबर क्वेश्चन बोल रहा है, पुलिस के बड़े उच्च उच्च अधिकारी ने किससे मुंह से सुना था कि जयप्रकाश नारायण नहीं होते तो बिहार जल गया होता? किसने कहा था? तो चालीस का जो आंसर होगा ना, ये डी वाला राइट आंसर होगा, ठीक है। दक्षिण दक्षित जी के, ठीक है, आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, जयप्रकाश नारायण किस किस मित्रता को मित्रता को ठोस मानते थे? यानी जो ठोस मानते थे वो किसे मानते थे? तो इकतालीस का जो आंसर होगा वो सी होगा, ठीक है। अब चलिए बयालीस नंबर देखते हैं, जयप्रकाश नारायण किसको भाई कहते थे? जयप्रकाश नारायण जो थे वो किसके भाई कहते थे? तो जवाहरलाल नेहरू को कहते थे, ठीक है, आप लोग याद रखिएगा। अगला देखिए, यही बयालीस क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा, पहले इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और लाइक कर ऑल पर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप लोग इस वीडियो को देख रहे हैं तो इसके पहले दो चैप्टर का कंप्लीट कर दिए हैं objective, जाइए और वहाँ पे देखिए और टेस्ट कीजिए कितना आप लोग को सही हुआ, और आप लोग का ये जो हुआ था इसमें से सही कितना हुआ आप लोग को कमेंट कर बतलाना है, ठीक है। आप लोग को कितना सही हुआ आप लोग थोड़ा कमेंट कीजिए, किसको कितना हुआ, यानी बयालीस में से बयालीस किसका किसका हुआ है और किसका नहीं हुआ है, ठीक है। चलिए धन्यवाद।